वेल, मैंने आपको हमेशा बोला है कि stocks में इन्वेस्ट मत करो, हमेशा कंपनीज में इन्वेस्ट करो, बिजनेसेस में इन्वेस्ट करो। बट ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं जो हमारे Indian Stock Market में लिस्टेड ही नहीं है। अब अगर हम Indian Stock Market की बात करते हैं, हमारे India की बात करते हैं, तो India में जो आपके स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, जो मेजर स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, वो है B S E, Bombay stock exchange, और दूसरा है नेशनल स्टॉक exchange. But अभी कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किया कि सर हमें खरीदना तो है एप्पल का शेयर, बट सर दिख नहीं रहा हमारे डीमैट अकाउंट में, ये कैसे मिलेगा? हमें खरीदना तो है माइक्रोसॉफ्ट का शेयर, हमें खरीदना तो है टेस्ला का शेयर, अब इन्हें क्यों खरीदना है और ये मिलेगा कैसे, इसके ऊपर हम बात करेंगे। बट लोग देखते क्या है जनरली, आप लोग गूगल पे जाते हो, आप लोग किसी भी कंपनी का शेयर प्राइस देख सकते हो। यहाँ पे अगर मैं एप्पल का शेयर प्राइस देखना चाहता हूँ तो मैं देख सकता हूँ कि भैया एप्पल का शेयर प्राइस क्या चल रहा है, और ये यूएसडी में एक सौ सत्ताईस रुपये नहीं, एक सौ सत्ताईस डॉलर है। बट आप क्या देखते हो भैया, ग्रोथ देखते हो आप। आप देखते हो कि भैया शेयर तो भाग रहा है और आपको लगता है एप्पल एक ऐसी कंपनी है जो आगे भी ग्रो करेगी, अगर आपको ऐसा लगता है। आप यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें देख सकते हो, वैसे तो मैंने आपको काफी, काफ़ी कुछ सिखा दिया है, जैसे पी रेशियो देख सकते हो, डिविडेंड यील्ड देख सकते हो, मार्केट कैप देख सकते हो, आप बहुत कुछ देख सकते हो एप्पल का। सिमिलरली हम बात करते हैं बहुत सारे अदर शेयर्स की। आप यूज़ करते हो अमेजॉन को, आप अपनी डेली परचेजेस के लिए अमेजॉन को यूज़ करते हो। आपको लगता है यार अमेजॉन का मैं प्राइम भी यूज़ करता हूँ, अमेजॉन पे मैं म्यूजिक भी सुनता हूँ, अमेजॉन से मैं सामान भी मंगाता हूँ, आगे ये कंपनी बढ़ेगी, आपको ऐसा लगता है, तो आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो। मान लो आप देखते हो शेयर प्राइस तो इसका भी बहुत तेजी से भाग रहा है, you see कैसे स्काई रॉकेट हो रहा है शेयर। सिमिलरली आपको लगता है सर ऐसी और भी तो कंपनीज हैं, फेसबुक है सर, फेसबुक का शेयर अगर आज हम खरीद लेते हैं, हमें लगता है सर आने वाले टाइम में फेसबुक और ग्रो करेगी, तो आप खरीदना चाहते हो मान लीजिए फेसबुक का शेयर, और आप कहते हो फेसबुक ऐसी कंपनी है जो आगे और ग्रो करेगी, आपको पोटेंशियल दिखता है फेसबुक के शेयर में। If you will see this is the growth. So आप ये ग्रोथ लगातार देख रहे हो और आप भी चाहते हो कि आपको भी ये ग्रोथ मिले। अब इस ग्रोथ के दो बेनिफिट्स हो जाते हैं, दो बेनिफिट्स क्या होते हैं इन्हें भी समझते हैं। देखो, जब आप कोई ऐसा शेयर खरीदना चाहते हो जो आपको लगता है कि India में लिस्टेड नहीं है, मान लीजिए यूएस में लिस्टेड है, आप आउट ऑफ India शेयर खरीदना चाहते हो, इसलिए आपको पहले तो थोड़ा सा यूएस की Stock Market को भी समझना पड़ेगा। अगर आप यूएस में investment करना चाहते हो, इसे मैं समझाऊंगा। अब दो फायदे क्या होते हैं, एक तो चलो मान लेते हैं कि शेयर बढ़ेगा, आप इक्विटीज में इन्वेस्ट कर रहे हो, इक्विटीज में investment सेफेस्ट investment होती हैं, ऐसा भी है रिस्की भी होती है, बट ग्रोथ बहुत ज़्यादा आती है। अगर आप बड़ी कंपनीज में, लार्ज कैप कंपनीज में इन्वेस्ट करते हो तो ये सेफ होता है कंपैरेटिवली, और सेफ के साथ साथ ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है। मैंने बोला लार्ज कैप, अभी स्मॉल कैप की बात नहीं कर रहा मैं, तो आपको ग्रोथ मिलती है, ये तो एक चीज़ है। दूसरी चीज़ क्या है, मान लो ये ग्रोथ आपको India में भी मिलती है, ऐसा नहीं है India में नहीं मिलती, India में भी ग्रोथ मिलती है, India में कंपैरेटिवली ज़्यादा मिलती है। मान लो यहाँ पे एवरेज यूएस की Stock Market में आपको साढ़े नौ परसेंट की ग्रोथ मिलती है एग्जाम्पल, तो आपको Indian Stock Market में सोलह परसेंट की ग्रोथ मिल जाती है। अब ग्रोथ यहाँ पे ज़्यादा है, आप कहोगे वहाँ पे भी ग्रोथ है, यहाँ पे भी ग्रोथ है, बट सर यहाँ पे ज़्यादा है, फिर तो Indian Stock Market में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। वेल ऐसा नहीं है। आप ये समझो, आज हमारा जो डॉलर चल रहा है वो 73 के आसपास चल रहा है, मतलब एक डॉलर के बदले में आपको 73 रुपीज मिल जाएंगे। और डॉलर हमेशा आप देखो हमारा जो Indian वैल्यू, Indian करेंसी की वैल्यू है वो नीचे जा रही है, डॉलर की बढ़ रही है। तो क्योंकि डॉलर की वैल्यू भी अप्रिशिएट करती है तो यहाँ पे डबल बेनिफिट मिल जाता है। हो सकता है आज से 10 साल के बाद डॉलर 90 रुपीज का हो जाए, तो आपको ये तो मिलेगा ही और ये मुनाफा मिलता है साथ में, क्योंकि यूएस के अंदर जो कंपनीज लिस्टेड है, यहाँ पे तो आपने देखा बीएसई है, एनएसई है, वहां पे क्या है, वहां पे nyse होता है। दूसरा होता है nasdaq. अब nasdaq के साथ एक बहुत बढ़िया चीज़ है, मैं आपको बताता हूँ। पहली बात तो उनका कोई ट्रेडिंग फ्लोर नहीं है। जैसे आपने हर्षद मेहता वाली मूवी देखी होगी, स्कैम 1992, जो भी डॉक्यूमेंट्री देखी आपने देखा वहाँ पे लोग स्टॉक कैसे खरीदते हैं, you saw everything. इसका कभी वो ट्रेडिंग फ्लोर बना ही नहीं, nyse का था, इसका था ही नहीं, ये नया है, ये स्टॉक एक्सचेंज नया है। और जितनी भी टेक्नोलॉजी वाली कंपनी है, जैसे कि टेक्नोलॉजी वाली company Amazon, Facebook, Microsoft, Google, वो सारी आपकी nasdaq पे लिस्टेड है। तो अब आपको स्टॉक एक्सचेंज समझ आ गया। दूसरी आपने चीज सुनी है India के अंदर, सर एक सेंसेक्स होता है, एक निफ्टी होता है, डेफिनेटली इन्हें इंडिसेस भी बोलते हैं। बीएसई का इंडिसेस है सेंसेक्स और सिमिलरली एन, एनएसई का है आपका निफ्टी 50, निफ्टी। तो निफ्टी जो है वो एनएसई का इंडिसेस है और यहाँ पे ये सेंसेक्स जो है बीएसई का है। सेंसेक्स में 30 कंपनियां लिस्टेड है, निफ्टी के अंदर निफ्टी 50 एग्जांपल लेते हैं तो 50 कंपनीज लिस्टेड है। अब यहाँ पे इसी तरीके से इंडिसेस क्या है यूएस मार्केट में, इसे भी समझते हैं जल्दी से। यूएस के अंदर चार आपको मेजर इंडिसेस मिलते हैं। अब ये इंडिसेस क्या होते हैं, ये बताते हैं कि मार्केट ऊपर जा रही है नीचे जा रही है। अगर आप सेंसेक्स को देखते हो, सेंसेक्स गिर रहा है, इसका मतलब है कि India की जो 30 सबसे बड़ी कंपनीज हैं वो गिर रही है, तो पूरी इकॉनमी हिल रही है India की, और वो बढ़ रहा है तो मतलब कंपनीज बढ़ रही हैं, ग्रो कर रही हैं, इकॉनमी बढ़ रही है। तो यहाँ पे जो इंडिसेस हैं इसमें एक तो जो हमने देखा था कि हमारे पास जो स्टॉक एक्सचेंज थे जैसे बीएसई एनएसई, वहां पे nasdaq था, बट यहाँ पे nasdaq एक इंडिसेस के अंदर भी आता है। इसी की तरह एक आ जाता है S and P 500। अब मैं आपको इन सब का मतलब बताऊंगा। तीसरा आ जाता है the dow, dow Jones भी बोलते हैं इसे, और फोर्थ आ जाता है रसल 2000। अब ये क्या है समझ लेते हैं। रसल 2000 कंपैरेटिवली नया आया है। अब nasdaq में आपको 2500 कंपनीज लिस्टेड मिलेंगी। सिमिलरली 500 यहाँ पे लिखा है एस एंड पी 500, तो आप समझ गए यहाँ पे 500 कंपनियां लिस्टेड हैं। अब यहाँ पे कमाल की बात क्या है, जो 2500 कंपनियां लिस्टेड है nasdaq के अंदर, यहाँ पे कुछ अलग सीन है। सीन क्या है, जब आप बीएसई और एनएसई को देखते हो तो यहाँ पे बीएसई और एनएसई के अंदर वही कंपनीज लिस्टेड होती हैं जिनका हेडक्वार्टर India के अंदर होता है। India के बाहर अगर किसी कंपनी का हेडक्वार्टर है तो वो लिस्टेड यहाँ पे नहीं होती है। जैसे मान लीजिए किसी कंपनी का हेडक्वार्टर सिंगापुर में, तो वो बीएसई एनएसई में लिस्टेड नहीं होगी, बट nasdaq में वो लिस्टेड होती है। बट एस एंड पी 500 के अंदर वो 500 कंपनीज हैं जो यूएस के अंदर ही लिस्टेड होती हैं। सिमिलरली जब हम, अ, the dow Jones की बात करते हैं तो यहाँ पे सिर्फ 30 कंपनीज, बट ये 30 सिर्फ नहीं है, इनका मार्केट कैप बहुत ज़्यादा है। और रसल 2000 में स्मॉल कैप कंपनीज हैं, तो आप 2000 से समझ गए, 2000 स्मॉल कैप कंपनीज। अब आप इनमें अगर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप कैसे करोगे, let me tell you this very frankly. So सबसे पहले तो मैं थैंक यू करना चाहूँगा हमारे स्पॉन्सर जो इस वीडियो के हैं, दैट इज capital.com। अब capital.com एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप इंडिया के बाहर भी जो स्टॉक्स लिस्टेड हैं उन्हें खरीद सकते हो, उन्हें बेच सकते हो। अब अगर आप बाहर की कंपनीज में इन्वेस्ट करना चाहते हो, टेस्ला में, माइक्रोसॉफ्ट में, आप एप्पल में, अमेजॉन में, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो आपको इंडिया में नहीं मिलती, तो आप इन कंपनीज को और इन जो जितने भी इंडेक्सेस पे लिस्टेड हैं कंपनीज, इन सब कंपनीज में इन्वेस्ट जो करना चाहते हो आप capital.com पे जाके कर सकते हो। अभी इनका एक ऑफर भी चल रहा है, उसमें क्या है कि अगर आप ट्रेड करते हो और ट्रेड करके आपका जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा हो रहा है तो आप लीडर डैशबोर्ड पे आ जाओगे। जब आप लीडर डैशबोर्ड पे आ जाते हो तो वहाँ पे अगर आप टॉप रैंक करते हो तो आपको पाँच हज़ार डॉलर तक capital.com अपनी तरफ से देगा। तो यहाँ पे आपके लिए एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप capital.com पे जाके अपना अकाउंट खुलवा सकते हो एंड आउट ऑफ इंडिया की मार्केट में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। प्रॉफिट क्या है मैंने आपको समझा दिया कि आपको देखो ग्रोथ तो मिलती है, दूसरा डॉलर का भी एप्रिसिएशन मिलता है। और अगर आपको लगता है कि कोई कंपनी आने वाले टाइम में बहुत तेजी से ग्रो करने वाली है, एक और यहाँ पे प्लस पॉइंट क्या है कि यूएस के अंदर बहुत तेजी से वहाँ पे स्टार्टअप कल्चर अलग है, तो बहुत तेज़ी से कंपनीज ग्रो होती हैं। इसका रीज़न क्या है कि टेक्नोलॉजी वहाँ पे बहुत ज़्यादा है। तो अगर एक कंपनी है जो इंडिया में अभी आई ही नहीं है, आपको लगता है कि बहुत तेज़ी से आएगी और पूरे वर्ल्ड में फैलने वाली है, तो उस कंपनी को आप बहुत पहले आइडेंटिफाई कर सकते हो और उसके भी स्टॉक्स में investment कर सकते हो। अब यहाँ पे आपका जो है investment आपको कई गुना कमा के दे सकता है। So this is a benefit of investing in US stock market. Now it is your choice where do you want to invest your money, but आपका पैसा है, एनालिसिस जरूर करना। मैंने आपको हमेशा बताया फंडामेंटल एनालिसिस कंपनी की करनी ज़रूरी है और वो मैं आपको कई बार सिखा चुका हूँ। अगर आपको अभी तक फंडामेंटल एनालिसिस करना नहीं आता, मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगा, उसे जाके देखिए कि फंडामेंटल एनालिसिस करते कैसे हैं। सो, आप अपने पैसे को मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हो investment के थ्रू, इंडिया से बाहर investment कैसे कर सकते हो, ये आपने इस वीडियो में सीखा। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी जल्दी से शेयर कर दीजिए, अपना प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए, कुछ सवाल है तो नीचे कॉमेंट में पूछ सकते हो। Finally I will see you in the next video, till that time you GoSelfMade.